नमस्कार दोस्तों। दोस्तों iPhone 14 सितंबर 2022 में लॉन्च हुआ था, लगभग छः महीने हो चुके हैं और इस आईफोन को मैं तब से ही यूज़ कर रहा हूँ। अब दोस्तों आईफोन खरीदने का और उसे यूज़ करने का हर एक बंदे का अपना खुद का एक रीज़न होता है। किसी को इसका डिज़ाइन अच्छा लगता है, किसी को ये एक स्टेटस सिंबल लगता है, किसी को इसका यूआई पसंद है, तो किसी को इसकी प्राइवेसी पसंद है। और इस वीडियो में हम आपको पांच रीज़न देंगे कि आपको ये iPhone 14 क्यों लेना चाहिए, बट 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 साथ में ये भी बताएंगे कि iPhone 14 क्यों नहीं लेना चाहिए, बिकॉज कोई भी फोन परफेक्ट नहीं होता। So let's start this video. Well, अगर आप फर्स्ट टाइम एप्पल यूज करने वाले हैं, आप एप्पल के इकोसिस्टम में घुसना चाहते हैं, सो iPhone 14 एक अच्छा ऑप्शन रहेगा, बिकॉज ये इनके लेटेस्ट मॉडल में से सबसे सस्ता फ़ोन है और इसको लेने के बाद आप एप्पल के रियल एक्सपीरियंस को फील कर पाएंगे। कुछ भी ऐसा ग्राउंड ब्रेकिंग फीचर मिस नहीं करेंगे। एप्पल के सारे डिवाइसेस आपस में बहुत ज़्यादा सिंक रहते हैं, चाहे वो एयर ड्रॉप हो, कॉन्टिन्यूटी कैमरा फीचर हो, copy on one device and paste on other device जैसा फीचर हो, और भी ऐसे बहुत सारे फीचर्स जो एप्पल के इकोसिस्टम में बहुत अच्छे से काम करते हैं। सो ये एक काफ़ी स्ट्रांग रीज़न हो सकता है iPhone 14 को बाय करने का। दोस्तों iPhone 14 काफ़ी कॉम्पैक्ट है, इजी टू कैरी कर सकते हैं। एंड्रॉयड में तो आपको पता ही है कि कॉम्पैक्ट डिज़ाइन आने बंद ही हो चुके हैं। कुछ ब्रांड्स लाइक सैमसंग वगैरह दे तो रहे हैं, बट उनकी भी प्राइसेस iPhone 14 के आसपास ही है। अगर आपको एक कॉम्पैक्ट फ़ोन की तलाश है तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। iPhone 14 एक कॉम्पैक्ट फ़ोन होने के बावजूद इसकी जो परफॉर्मेंस है वो एक फ्लैगशिप लेवल की है, चाहे वो डेली लाइफ यूजेज हो या फिर गेमिंग की बात करें या कोई प्रोडक्टिव टास्क की, तो सब बहुत अच्छे से काम करता है। एंड्रॉयड वर्ल्ड अभी भी आईफोन से बहुत पीछे है। कैमरा भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है स्मार्टफोन को चूज करने के मामले में। आईफोन्स का camera no doubt is one of the best camera out there. Android ने भी काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस करी है। Pixel phone, Samsung, Vivo, Huawei, Honor, इन सब के फ्लैगशिप लेवल के फ़ोन्स काफ़ी अच्छे फोटोज़ क्लिक करते हैं, बट वीडियोस में iPhones are still way ahead and in fact photos में भी consistent natural photos and close to reality सिर्फ आईफोन्स में ही देखने को मिलती है। दोस्तों इतना छोटा होने के बावजूद इसकी जो बैटरी लाइफ है वो कमाल की है। अच्छे अच्छे फ्लैगशिप फोन्स 5000 एम ए एच वाले फोन्स भी इतनी अच्छी बैटरी लाइफ नहीं दे पाते जितनी ये iPhone 14 आपको दे देता है। आराम से आप पूरा दिन निकाल सकते हैं even on heavy usage. Now let's talk about 5 reason not to buy iPhone 14. If you are Android user you will feel restricted. काफी रिस्ट्रिक्शंस हैं, आप ऐप स्टोर के बाहर से कुछ भी इंस्टॉल नहीं कर सकते, ज़्यादा कस्टमाइज नहीं कर सकते, वेबसाइट्स वगैरह से कुछ ज़्यादा डाउनलोड नहीं कर पाओगे, बेसिक चीज़ें जैसे कि कस्टम रिंगटोन भी आसानी से सेट नहीं कर पाओगे।
Outdated design and last year CPU. iPhone 14 का डिज़ाइन बिल्कुल आउटडेटेड हो चुका है। iPhone 13 और 14 में बाहर से कोई भी चेंज नहीं है। इनफैक्ट अंदर भी ज़्यादा चेंज नहीं रखा है। इसका जो प्रोसेसर है वो भी लास्ट ईयर वाला ही दिया गया है। हाँ, बस एक कोर जो पहले डिसेबल था उसे इनेबल कर दिया गया है, जिससे परफॉर्मेंस में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं दिखता। इनफैक्ट कितने लोग तो मुझे बोल चुके हैं कि बॉस ये iPhone 13 क्यों ले लिया। iPhone 14 की डिस्प्ले बहुत बढ़िया है, काफ़ी हाई रेजोल्यूशन ओलेड स्क्रीन है, बट जहां आज की डेट में 15,000 के फ़ोन में भी 90 हर्ट्ज या फिर 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है, वहीं आईफोन जिसकी कीमत 80,000 है वो 60 हर्ट्ज पे लॉक्ड है। ये काफ़ी डिसअपॉइंटिंग है। 120 हर्ट्ज नेचुरली काफ़ी आई प्लीजिंग लगता है, हालांकि आईफोन्स की परफॉर्मेंस एंड फ्लूइड एनिमेशंस उसको कॉम्पनसेट ज़रूर कर देती हैं, but still I would say कि ये एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है। अब देखिए, एप्पल ठहरा लालची, उसे पैसे कमाने से मतलब है। पिछले 10 साल से एप्पल इसी पोर्ट को लेके आईफोन्स बनाता आ रहा है और ये आज के स्टैंडर्ड के हिसाब से बहुत स्लो है। 480 Mbps वर्ल्ड के ऑलमोस्ट सारे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस टाइप सी पे शिफ्ट हो रहे हैं। 10 Gbps to 40 Gbps तक की स्पीड पहुंच चुकी है। अगर आपके पास मल्टीपल डिवाइसेस हैं तो आपको लाइटनिंग केबल अलग से लेके चलनी पड़ती है। सो एक तरीके से कन्वीनियंस का भी इशू है। सो ये भी एक बड़ा रीजन हो सकता है। iPhone 14 लेटेस्ट मॉडल का सबसे सस्ता मॉडल है, बट स्टिल उसकी प्राइस बहुत ज़्यादा है compare to Android flagship world. जिस प्राइस में ये आता है उस प्राइस में ये उतनी वैल्यू नहीं देता। इसके आधे प्राइस में भी जब आपको एंड्रॉयड में इसकी टक्कर की परफॉर्मेंस वाले फ़ोन मिल जाते हैं। एज I said earlier कि कोई भी फ़ोन परफेक्ट नहीं होता, चाहे वो आईफोन ही क्यों ना हो। सो आप खरीदोगे iPhone 14 या नहीं, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। I hope you enjoyed this video. If you enjoyed then please hit like and share button, और अगर नए हैं तो Subscribe करो और Youtube की ये वाली घंटी ज़रूर बजाओ। आज के लिए इतना ही। See you in next one.